सो हे गाईज महूँ विकी और आप देख रहे हैं विक प्रो गेमिंग तो माइनक्राफ्ट के एक और वीडियो में आप लोगों का सवागत है आज इस वीडियो के अंदर आप लोगों के लिए लेके आ गया हूँ मैं एक और ओपी एड़ोन जिसको लगाने के बाद में आप लोगों काफी ज्यादा ओपी लूट मिलने वाली अपने माइनक्राफ पोकेट एडिसन के अंदर तो अगर आप लोग भी ये वाला जो एड़ोन अपने माइनक्राफ पोकेट एडिसन के अंदर डाउनलोड करना चाहते हो तो आप लोगो क्या करना है वीडियो को लाच तक जरूर देखना है अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल लोग यादसे सबस्क्राइब करदेना है वीडियो को लाइक करदेना है और दोस्तों में शेयर करदेना है तो चलिए मैं आप लोगो दिखा देता हूँ कि ये एड़ोन जो है कैसे काम करने वाला है इस एड़ोन के अंदर आप लोगो ज़्यादा कुछ नहीं करना बैस आप लोगो जो आपके सिप्स हैं उनके पास जाना है और उनकी सियरिंग करनी है जैसे आप लोग यहाँ पे उनका सियर कर दोगे तो आप लोगों को एक ओपी लूट मिलने वाली है तो इस तरीके से आप लोग जो अपनी सिप्स है उनके सियर करो और ओपी से ओपी लूट यहाँ से लेते जाओ यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं गाईज TNT, Enchantment Table, Elytra यहाँ तक कि आप लोग देख सकते हैं Iron Block भी मेरे को इननो दिया है उसके लावा यह रहे Golden Carrot और भी आप लोग देख सकते हैं पोर्षन रहा है Space Version of Fire Resistance उसके लावा यहाँ पे और पोर्षन आप लोगों मिल जाते हैं यह देखे Bottle of Enchantment मिल जाती है आप लोग को यहाँ पे आप लोगो नेदराइट हो मिल रही है Silk Touch 1 के साथ में और Efficiency 5 के साथ में तो आप लोग देख सकते हैं कितनी OP loot है यह आप लोगो बनानी पड़ती है लेकिन अभी लेकिन आप लोगो जो Ships हैं वो ही आप लोगो जीतनी OP loot है इतनी बड़िया बड़िया चीज़े हैं वो देने लग रही है तो आप लोगो और कहीं डाउंलोड करोगे तो । डाउंलोड करने के लिए आप लोगो पो नीचे इस-पिंट कमेंट में जाने वहाँ प्रोगो जीतनी अप लोगो की जोण लिंक मिल जाएगी तो आप लोग वहां से ऑद पड़ु जुद पड़ेगी तो चली आगेगा जो प्रोसेस में आप लोग वहां से वह वाली फैल डाउनलोड कर लो तो इसके बाद में आप लोग नीचे की साइड आओगे तो आप लोग वह एम वाले सेक्शन के अंदर फाइल मिल जाएगी माइनक्राफ्ट बट सियरिंग ड्रोप्स ओपी लूट तो आप लोग उगे डोट जिप के अंदर मिलेकी आप लोग इसको रीनेम करके डोट जी भटा देना है जैसी आप लोग डोट जीप अटा दोगे प्लेग अबर क्लिक कर देना है आप लोग किसी भी नए या पुराने वर्ल्ड के अंदर इसको लगा सकते हो behavior pack में जाना है वहाँ से इसको activate कर देना इसके अंदर सिर्फ behavior pack के फाइल मिलेगी आप लोगों को और अगर आप लोग बीटा वर्जन यूज़ कर रहे हो या फिर लोवेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हो 1.16 में से नीचे वाला तो आप लोगो क्या करना है जो experimental gameplay है वो on कर देना है लेकिन अगर आप लोग 1.16 भी यूज़ कर रहे हो और आप लोगों के मुबाइल के अंदरी add-on वर्क नहीं कर रहे है तो आप लोगों को experimental gameplay on कर देना है तो इस तरीके से आप लोग जो यूज़ एड़ोन अपने Minecraft application देर यूज़ कर सकते हो चलिए मैं मिलता हूं इसी तरह की मज़दार वीडियो वीडियो की नेक्स टाइम तब तक के लिए बाइबाए